नमस्ते साथियों, ये जो पैक है, यकीन मानिए आपके चेहरे में गजब का निखार लाने वाला है। अगर आपका चेहरा काला पड़ गया है, स्किन में कोई ग्लो नहीं है, दाग धब्बों धब्बों की समस्या है, धूल मिट्टी से पिंपल्स आना शुरू हो गए हैं, चेहरे की रंगत साफ नहीं है, ग्लो नहीं है, स्किन में कसावट नहीं है, तो ये पैक आपके लिए है। आप देखिए मेरे दोनों हाथों में फ़र्क देखिए, एक हाथ कैसा दिख रहा है और दूसरा हाथ कैसा दिख रहा है। अगर आपकी स्किन समय से पहले लटक गई है, स्किन में कसावट नहीं है, तो इस पैक को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। इसके लिए मैंने लिया है पपीता, पका हुआ पपीता, जिसको मैंने गुलाब जल डालकर इसका मैंने मिक्सर ग्राइंड में पेस्ट बना लिया है। पपीते में vitamin A, vitamin C, vitamin E भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारे चेहरे की त्वचा को कसावट लाता है, त्वचा में कसावट लाता है, चेहरे की रंगत को साफ करता है, दाग धब्बों को दूर करता है, हमारी स्किन के डेड सेल्स को भी एक क्लीन करता है। अब मैं इसमें ले रही हूँ Orange Peel Powder, यानी संतरे के छिलकों का पाउडर। संतरे के छिलकों के पाउडर में भी विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। Orange Peel Powder और पपीते का पेस्ट का जो कॉम्बिनेशन है वो हमारे चेहरे के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब मैं इसमें ले रही हूँ आधा चम्मच multani mitti. Multani mitti हमारे चेहरे में रिंकल्स को, झुर्रियों को, झाइयों तक को ठीक करती है। पपीता जो है हमारी झाइयों को भी ठीक करता है, चेहरे की रंगत को निखारता है। अब मैं इसमें ले रही हूँ आधा चम्मच शहद, दो पिंच आमी हल्दी। मैं अपने हर पैक में शहद और आमी हल्दी ज़रूर ऐड करती हूँ, क्योंकि शहद हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज रखता है। समय से पहले अगर हमारा चेहरा लटक गया है, हमारी स्किन झुलस सी गई है, तो उसको भी ये ठीक करता है। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वीडियो स्किप मत कीजिएगा, वीडियो पूरी देखिएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पाँच से छः बूंद ग्लिसरीन की। ग्लिसरीन हमारे चेहरे की रंगत को साफ़ करती है। ठंड में हमारे चेहरे के लिए ग्लिसरीन बहुत ज़्यादा ही अच्छी होती है। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसे अपने पूरे फेस और नेक में अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। 10 से 15 मिनट हमें इसे लगा के रखना है। आप फेस वॉश की जगह आप इसे यूज़ कीजिए। आप देखिए सात दिन के अंदर ही आपके चेहरे का रंग कितना साफ़ हो जाएगा। चेहरे में अगर बहुत ज़्यादा ही झाइयाँ हैं तो वो हल्की होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि पपीते में मैग्नीशियम की मात्रा भरपूर मात्रा में पाई जाती है। विटामिन सी भी भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारी झाइयों तक को ठीक कर देता है, हमारे काले दाग धब्बों को दूर कर देता है। देखिए पंद्रह मिनट हो गया है। पंद्रह मिनट के बाद ड्राई होने के बाद हम इसे अच्छे से दो से तीन मिनट अच्छे से मसाज करेंगे। देखिए मसाज अच्छे से करेंगे ताकि पूरी मैल हमारे चेहरे से निकल जाए।
फिर हम इसे एक साफ़ पानी साफ़ पानी से धो लेंगे। आप चाहे तो इस पैक को बनाकर पाँच से सात दिन फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको इसको लगाना हो, आप पंद्रह बीस मिनट पहले इस पैक को निकाल लीजिए और अप्लाई कर लीजिए। अगर आपके पास दिन में समय नहीं है तो आप इसे नाइट में लगा लीजिए। नाइट में लगाने के बाद, धोने के बाद अपनी कोई भी कोल्ड क्रीम या मॉइस्चराइजर लगाकर सो जाइए। सुबह देखिएगा आपका फेस कितना साफ़ और कितना क्लीन दिखेगा। देखिए, दोनों हाथों में मेरा फ़र्क देखिए। अगर आपको ये पैक अच्छा लगता है तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसका रिज़ल्ट कैसा मिला। वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।